नमस्तिक आस्तकार तो आज हम उस्टों में देखेंगे कि आपके घर में ही गोदाम जैसा माल सुरक्षित कैसे रखे यानी कि हम यहाँ पे देखेंगे कि आप जो अपना अनाजवर के फसल बंडारंद करते हो तो उसका बंडारंद कैसे करना है जो आप आपकी फसल की बंडा पचा जाए वो भी हमें आपर देखेंगे उसको बुर्ची लगती है तो बहुत सारी इंपोर्मेशन लेने वाले हैं कि आपके घर को ही आप कैसे गोदाम बने सकती हो तो आखरी तक वीडियो देखिए तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दू कि हम खेती से रेलेटेड ऐसी वीडियो लाते रहते तब चानल को सब्सक्राइब करना तो बनता है और अगे जाकि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना भी बनता है तो अभी हम हमारे topic के ओर बढ़ेंगे जैसे कि आप सब जानती है कि वीडियो उसमें माल जब जाता है तब जैसा जाता है वैसा ही 2-3 मेने बाद या पिर साल भर बाद वैसा का वैसा ही माल रहता है और अगर हमने वही माल घर में रखा होता तो उसमें कीडे लग जाते हैं या फिर उसमें बूरुची लग जाती है या फिर उसका रंग काला पड़ जाता है तो ऐसा क्यों होता है इसी के ही बारे में हमें आपे जान कर लेंगे सबसे पहली तो बात जाजातर किसान क्या खरता है उनकी जो फसल होती है वो जल्ली जल्ली में काट लेते है और उसके बज़े से क्या होता है कि वो अच्छे से सुखी नहीं होती है तभी भी वो काट लेते है अपनी फसल उसके बाद में वो गंजी पर भी उसे एक सुखात न ही है डायरेक ले उसको हैर्वेस्टर से निकाल लेते है और उसके बाद में इसी इंदजार में वो रहते है कि कब भाव जादा बड़ेगा उसके बाद में उनकी फसल हो घर से निकालेंगे और डायरेक मार्केट में डाल लेंगे मगर जो उन्हेंने खेट से माल लाया था वो ऐसा नहीं रहता है कुछ मैनों के बाद वो खराब हो जाता है तो उसे सही कैसे रखी इसके लिए मैं आपे उपाय लाया हूँ तो सबसे पहली बाद आपको माल अच्छे से सुखाना है मगर 90% लोग अपना माल किणी खाहरोनों को विज़े से वो अच्छे से सुखा ही नहीं पाते उसमें कम से कम माइस्ट्र आपको रखना है मगर रखनी पाते तो आप अकेले नहीं है बहुत सारे लोग है स्बसे पहले चिक कर लेना है सबसे पहले चिक केसे करेंगे आपके पास कोई तो यंद्र नहीं है मोईस्चर चेक करने का, मोईस्चर चेक करने का एक ही तरिका है, जब आप मंदी में जाते हो, तब ःपद रहते हैं, उनको तोड़े सा ध्यान से देखना, वो आपका माल खरिदने से पहले उनकी हो अपने दाथों में उससे चभाती है, क्यों चभाती है, क्योंकि उनको मोईस्चर लेवल चेक करना पड़ता है क्योंकि उस जो वजन रहता है उसमें घट आती है मोईस्चर की बची से तो ओ चीज ओ ध्यान में रखते है तो वैसा ही आपको आपका माल जब आप जमा करेंगे तब आपको मोईस्चर के चेक कर लेना मोईस्चर कैसे चेक करेंगे दातों में आपको सिंपल दबाना है अगर वो तूट गया फूट गया दातों के बीच में दबाने के बाद तो उसका मोईस्चर बढ़िया है माल होता उसके बज़े से तो आपको आगे में बताऊंगा ही आपको कैसे उसका ख्याल रखना है कि उसके बात मैं दूसरी बात जब आहाफ का खेट से माल लाखते हो तब आप क्या घरते हो अब यस सबस्ते सुछचते में यह वाथ स्क्रीन पर दिख रही है ऐसे आपको प्लास्टिक की जो बोरिया मिलते हैं उसे में ही आप माल लाल कि रखते ते हो और इसी के ही बज़े से आपका माल खराब होता है आपने कभी नहीं देखाऊंगा कि वियर हाउस में ऐसी थैलिया रखी है और इसमें माल स्टोर किया जा रहा है वो हमेशे आप बोरी जो रहती है अपनी सुतली की जो आपको अभी दिख रहे होंगी इस तरीकी के बोरी में वो माल रखते है इसी के ही बज़े से उनका जो है माल में मौईस्टर जो रहता है उसके बज़े से जो उसमें से भाप निकलती है वो पॉलिथीन की जो रहती है कटे उसमें अटक जाती है और उसके बज़े से वो भारी उसकी परत में वो मौईस्टर अटक जाता है उसको पसीना आता है उसके बज़े से उसमें जो है फंगस लगता है या पिर कीड़े बनबते है तो एक चीज आपको ध्यान में रखने हैं कि आपको जो है एक सुतरी के कट्टे जो रहते है थोड़ से पैसे गए तो चलता है मगर वो खरीद के लाने है एक ए बात उसके बाद में क्या करते है लोग जो जहाँ पर अपना ज्यादातर लोग अप सापसपाई करनी है उसके बाद में उसमें जो है एक किटक नासित का स्प्रे उसके जो भी दिवारे उस पर आपको कर देना है ताकि जो बिछले इसमें जो किड़े थे या फंगस थी वो पूरी मर जाए तो एक चीज आपको यह करनी है या फिर आपको पैसे नहीं गवाने तो सिंपल क्या करना है आपको नीम के पत्ते लेने है थुड़ा सा उसे जलाना है उसके बाद में उससे जो दुवा निकलता है उससे जो है पूरी रूम के जो फंगस होते हैं कीड़े होते हैं वो नाच्रेली नेसरगी रूप से मर जाते हैं तो आपको यह कीज चीज आप कर सकते हो उसके बाइद में आप जो है नीचे जो अपना गुदा में उसके नीचे यहाँ पर प्लास्टिक डाल की ही आपको अपना माल रखना है क्योंकि ज्यादा तर घ्या होता है बारिस के सिजन में आप ठंडी के सिजन में जो फर्च होती है वो ठंडी हो जाती है उसके बज़े से जो है आपका कठे रहते हैths को भी थोड़़ ची नमी आती है लिखराब होता है नीचे पन्दिः है उसके भाद मैं आपको जो आना हैlem inici में अगर आपको पंद्यी छाकते तो है कि जिसके उपर च्छत है तो उसमें आपको माल में रखना है उससे जो है बरसात में उसमें नमी ज्यादा होती है और सर्दी की सीजन में भी होती है तो आपको एक चीज जहान में रखने है अभी जब भी आप अगर आपके पास गोदाम नहीं है तो गोदाम बनाते वक्त आपको एक ची धैन में रखने है कि उसके Jupiter जाहें टीन की पत्रिया ही उनी चाहिए उससे आपका खर्चा भी बजई काश ऑपका माल भी सुरक द्रोएं टीन की पत्रीयों वाला हुझा गोडाओं में अगर आपका माल सर्दियो में स्टोर कर रहे हो तो अच्छा है बरसात में स्टोर कर रहे हो तो अच्छा है मगर धूब के सीजन में आपको वह स्टोर नहीं करना है उसके बज़े से आपका माल की जो मोईस्चर है वह बहुत ही कम हो जाती है उसका वजन कम हो जाता है और वजन कम हो गया तो आपका नुकसा तो दूब के सीजन में तो वैसे तो लोग रखते नहीं अपने घर में जो भी रहता है वो बीजवाले लोग रखते हैं तो वो चीज आपको ध्यान में रखते हैं थोड़ा सा खर्चा लगे तो चलेगा मगर माल यहां से वहां हिलाते रहना है और बहुत सब्सक्राइब कहते आपका माल पूरा सुखा हुआ नहीं है उसका अगर पचिना आया मतलब उसमें से भाप बाहर निकली तो आपका माल खराब हो सकता है उसका कलर खराब हो सकता है तो यह चीज आपको ध्यान में रखने हैं और अभी आप बोलोगे कि उसे खुला भी रखना है और उसमें जो दालने पड़े कि गोदां वाले भी डालते हैं उसका नाम है सलफास यह पूरी दुनिया में है जो कीड़े रहते हैं भंगस रहते हैं उनको भगाने के लिए एक मात्र हो शुदिये तो इसको कैसा ही यूज करना है इसके इसके इस्तमाल करने का तरीका बहुत ही सिंपल है सिंपल आपको जाए 10-12 रूपे में 10 ग्राम की एक पैकेट मिलेगा उसको सिंपली 5-10 कट्टे के बीज में रख देना है आपने जैसे भी कट्टे रखे हो उसके इसाब से वो चेंज होता रहता है वो आपको जो है इसे थोड़ सा इसको चिरा मारके सिंपल लग देना है उसके बज़े से जो है आसपास में इसका जो है सुगंद या पिर हम दूरगन भी कर सकते इसे तो यह फेल जाएंगा और इसके बज़े से जो है कीडे बड़े बंपेंगे नहीं पंदस लगेंगे नहीं और इसका जब वो सुधंद जो भी है वो कम हो जलता उसके पाज में आप दूबारा से दूसरी वाली डाल दीजे इसमें जिससे के आपके माल में कोई भी कीडे नही इतने चीज़े आपको कर लेनी है ताकि आपका जो माल है वो सुरक्षित रहे और अभी आपको पता चलिया है कि आपका माल सुरक्षित कैसे रखना है इससे आपको मुनाभा भी होगा जो कि आपके माल खराब हो जाने के बाद आपका मुनाभा नहीं होता था तो इसी बात पे चानल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए